दोस्तों मैं राहूल पडिल डारेक्टर आप सुफताम एजुकेशन सर्वेसिस प्राइविट लिमिटेड इस बार एक पूरे नया टॉपिक लेके मैं आया हूँ आपके सामने और यह अगर आपने एंड तक देख लिया तो में भी शायद उससे आपको कुछ बैनीफिट होन सेयंके चैंसी ज्यादा हीं अगर church कुश्य करते हैं Mbps प्रोड के बारे में आप जाया तर्शा यह का एक हम लोग सी पहलू जोड़ने जा रहा है जो की शायद काफी कंसिल्टेंट लोग को ना भी पसंद आए और कुछ लोग इसकी सराना भी करेंगे ज्यादा तर अगर पैरेंट्स समझदार हैं बच्चे समझदार हैं तो उनको यह टॉपिक ज्यादा तर अच्छा लगेगा क्योंकि इसके अंदर बहुत डीप लेवल का पुश्टमाटम किया गया है हमारा यहां पर इंडिया में पैरेंट्स का जो सबसे पहला चॉइस ऑफ सिलेक्शन हैं अगर हम लोग अब रोड के बारे में बात करते हैं तो ज्यादा तर पैरेंट्स का जो चॉइस रहता है वो रहता है चाइना मैं हर बार एक ही चीज बोलता हूँ कोई भी कंट्री गलत नहीं है कंट्री के सिस्टम को समझ के चलने की ज़रूरत है तो यहां पर भी मेरी चीज रिपीट करूँगा कि मैं कोई trajectory के बारे में कुछ गलत या को यूनिवसिटी के बारे में कुछ भी गलत नहीं बोलने जा रहा हूँ आपका सोचने का नजरिया change किजी किसी को गलत बोलने की जज़ूरत नहीं है medical school कोई बी तो प्रेपीटेड होगा तो ही उसको वहां पर परमिशन मिलती है अधर्वाइस कभी भी कोई मेडिकल कॉलेज ओपन नहीं कर सकता है ऐसे ही कोई भी कंट्री में डबली एच्च में नाम लादा में बहुत बड़ी बात हो जाती है हाँ तो हमलोग बात करेंगे जो चाइना के बारे में करेंगे जो की होट डष्टी क्वेशज कम हो जाएगा एक साल फुर्ज जाएगा लेकि वह गलत सोज ईगा सी एक साल कम हो जाएगा उसका कोई गैरेंटी नहीं कि वो कम होगा की नहीं होगा रिजन रिजन क्या है वो आपको भी एंड में बताऊंगा तब आपको जाके बता चलेगा आया आप 5 साल की महां पे पढ़ाई कर रहें लेकिन फीज तो आपको छे साल की पे करनी पढ़ रही है कोई भी आपको यह चीज़ बताता नहीं है बजेट जो भी दिखाता वो पांत साल का बजेट दिखाता आपको अगर दुसरा पॉइंट देखे तो लोगों का ऐसा लग रहा है एट्मोस्फियर एट्मोस्फियर की टोटली सोच गलत है हम लोग यहां पर जब हमारी बात चल दियोगी हम लोग मैप भी आपको एक हालाइट करके देंगे कहां पर क्या टेंपरेचर का महौल रहेगा आपको की बरफ गिरती है कि 70% चाहिना जो है वह बरफ गिरता है वहां पर पर स्नौ लगता है वहां पर बरफ होता है कि फिर जिदना थे सोच गलत है पर एंट्स की और बच्चों की तीसरी चीज आती है इंटेंटर्शिप वैली डेचा इना के यह इस इंट्स जुओड चौथी जो चीज आती है इंडिया से डिस्टन्स बहुत नजदीक है सही बात है लेकिन साथ में ही आपको सोचना चाहिए रिलेशन बिट्विन इंडिया इंचाइना इन फ्यूचर कुछ भी होगा तो वहां पर बच्चों का केरियर बरबाद हो अगर तो चाहिना के लिए दूसरा जो अपना है लोग यहां पर चौंपवारों उसकी बचरीज आपसे पर हम को एसा सो क्प्राउड जाए है कि वहां पर बच्चे ज्यादा जा रहे तो हमारे बच्चे को वहांपी बेजिंगे रहें किर तो उसक्च तर कुछ कुछ कॉलेजी बहुत ज्यादा फैमास हो चुके चाहिना की बच्चे ज्यादा ज्यादा होता है तो लोगों का ऐसा लगते अच्छा उप्शन है हमारे बच्चे भी वहाँ पर जाएंगे वहाँ पर उतना रिसर्च नहीं होता है लेकिन आज हम लोग जिस टॉपिक के बारे हो रही होगी आप वो वेबसेट पर जाके भी आप चेक कर सकते हो खुद से भी मैं बोल रहा हूं उस पर ट्रस्ट रखने की ज़रूरत नहीं है हमने क्या किया है एफम जी बार्ड जो एक्जाम लेता है याँ पर इंडिया के अंदर जब बच्चा जाता है अबरोर में तो अपना सबसे पहला सिलेक्शन होना चाहिए कि इंडिया की एक्जम क्रेक कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा लोग बोलते हम लोग यहां से कोचिंग दे रहे है आज तक सब लोग दे रहे थे लोग बो لेंगे हमारा सबसे अलग है सबका अलग-अलग ही होता है किसी का कॉपीरी रेट्स नहीं होता है कई लोग ऐसा भी वोलेंगे क्भी एमचे क्षे जरूर्द आपको USMLE करवा रहे बच्चा MSA ठीक से क्रेग नहीं कर पाड़े कर पाएगा यू के प्लैप क्लियर कर पाएगा जो बच्छा 12 में 50 परसंट 60 परसंट ला है वह कहां से क्रेक करेगा और अगर कोई बोल रहा है तो वो उसकी प्रोड़क्ट पे ट्रस्ट मत रखिए मार्केट में नंबर वन ओप्शन काफी सारे अवेलेबल है जो भी पुरान यूएस में डॉक्टर बन चुके हैं उनको कॉल करके पूछिए आप कि यूएस में के लिए सबसे बेस्ट मट्रियल कौन सा रहेगा वो लोग कैपलान और यह जो भी कंपनी से बाग की फैमस वही कंपनी का नाम लेके ज्यादा तर कैपलान ही चलता है लोग कैपलन से खु बात है 20-35 रुप्य आपको बरबात करवा रहे हैं लोग यूसमेल के नाम पर ठग रहे हैं आपको आपको शो आफ दिख रहा है उसका प्रेजंटेशन अच्छा बात है बढ़िया बढ़िया हो रही है मिस आपको अच्छा दिख रहा है सबसे पहला टार्गेट होना चाहि जो की इन फिचर नेक्स के नाम से जानी जाएगी तो एफ एम जी एक्जाम का जो पोस्ट मार्टम किया है हमने नैस्टनल एग्जमनेशन बाट ने 2014 में एक लिश्ट रिजारी किया था जिसके अंदर अलग अलेक उनिवोसिटी का स्टूडेंट का पासिंग रेशियो दिय लग एक चीज अच्छी हो गई है कि 2014 को जो हम लोग रेफरेंस में लेके चल रहे थे तो एक कंपेरिजन करने का दूसरा चार्ट अविलेबल हो चुका है जो चार साल के बाद अपने पास आया हुआ है जो कि अभी फिलाल दो तारिक को रखा गया दो अगस्त को काफी सारे कंसल्ट के पास यह लिस्ट अविलेबल नहीं होगा या फिर आपको बताना नहीं चाहेंगे कि वहां पर उनकी पोल खोल रही होगी हम लोग आज चाहिना की एक-एक करके जो में 45 उन्वॉसिटी उसके बारे में एकध करके डिसकस करेंगे के वह युनुवसिटी तो involvedn ' के अंदर क्या चैनल ता और वो युनुवसिटी का है निंदर क्या कंडिशन है问 थो हम में बात करना शूरू करेंगे सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जीलीन उनिवसिटी की जीलीन उनिवसिटी के अगर मैं बात करता हूँ 62 सीट से फोर दे इंटरनेशनल स्टुडेंट वहाँ पे पूरा 100 सीट भी नहीं है वहाँ पे और उसका अगर रिजल्ट का मैं बात करता हूँ तो 2014 के अंदर था 15.38 पंदरा पॉइंट 38 परसंटेज रिजल्ट था एफम जी का 2014 के अंदर 2018 में क्या है इट्स वेरी बिग सर्प्राइज विकर जीलीन इस फैमस प्रोलक्रीन मार्केट और जीलीन का अगर आप देखेंगे 2018 का तो आप सर्प्राइज हो जाएंगे वह सिर्फ 4.40 परसंटेज यस तो अगर आप देखेंगे डिफ्रेंस दोनों के बीच में 2014-18 के बीच में तो वो डिफ्रेंस आ रहा है माइनस 10.98 अभी जीलीन इतना फैमस है बच्चे वहां पर जाने के लिए उत्सुक रहते हैं वहां पर इंटर्वियू तक होता है बच्चों का इंटर्वियू के बाद बच्चे को लिया जाता है वैसी उनिवसिटी में अगर परसंटेज डाउन रहा है दूसरी बात जीलीन के अंदर लोग के टेकरी स्टुडें नहीं एकसेप करते हो लोग डाइसो से तीन सो नीट में मार्क सो सेवंटी परसंट के ऊपर हेल्थ में तो एकसेप करते है ऐसे क्वालिटी स्टूडेंट होने के बाउजु दगर रिजल्ट डाउन आ रहा है यास कुछ लोग बोलेंगे के पहल पर देख सकते हैं कि जादा क्राउड और पड़ाने में दिक्कत आती हो स्टूडेंट टीचर रिश्यों भी काम हो रहा है यहां पर इंटरनेश्टल का स्टूडेंट भी काम है तो इस तो नहीं नहीं हुई है ध्यान में रखना यह वीडियो जितना होता है ज्यादा से देर आओ कि आप खुछ से भी चेक कर सकते हो दोनों वेबसाइट पर जाकर दूसरी अगर में बात करता हूं चाइना मेडिकल उनिवसिटी चाइना मेडिकल उनिवसिटी का जो पहले रिजल्ट था वो था 20.77 और 2018 का जो डिफरेंस आ रहा है वो 11.63 मेंस 9.14 का डिफरेंस आ रहा है जो गिरा है नीचे रिजल्ट 2014 की कंपेरिजन में चाइना मेडिकल उनिवसिटी इस एक्सपेंसिव उनिवसिटी सस्ता नहीं है लेकिन रिजल्ट डाउन आ रहा है पैसे जादा बरबात करके भी कोई मतलब नहीं है आँस आपको क्लियर पता चल रहा है थार्ड इसके आता है डालियन मेडिकल उनिवसिटी उसका रिजल्ट है 13.64 और उसका जो रिजल्ट डाउन गया है 70.27 मिन्स माइनस 6.37 रिजल्ट डाउन गया है इस स्ट्रिक्ट उनिवसिटी आफ्टर दे स्ट्रिक नेस अगर वो लोग रिजल्ट इंप्रूव नहीं कर पा रहा ह रिजल्ट अच्छा नहीं मिल पा रहा है उसके बाद है त्यांजिंग त्यांजिंग की अगर हम लोग बात करेंगे 18.48 था रिजल्ट परसंटेज 2018 में आया हुआ है 15.71 मिस माइनस 2.77 बहुत ज्यादा वेरिशन नहीं बोल सकते लेकिन 20 से तो कमी है रिजल्ट एंड में हम है आप लोग एक निचोड़ भी बताएंगे कि कितनी इउनुवसिती का थर्टी से ओपर है किटनी का ट्वेंटी के ऊपर है है हमाँ अ आपम तो कि समझे की जरूरत है। नहीं कि दुसरे लोग आपको ग्रेट देर आप एक्सेप्ट कर रहे हो द्यार नॉट वेरे बीग प्लियर द्यार चीटर उनको सिर्फ पैसा चाहिए बस बाकी कुछ नहीं आपका कंफोर्म हो गया पैसा चला गया उसके बाद आप टॉन देख लीजेगा उन लोगों का कि आ बात है बहुत बड़ी-बड़ी होगी हमारा एसकोट आएगा यह आएगा वह आएगा एसकोट आता है वहाँ पर शराप पिके टून रहता है बच्चों का कुछ पता नहीं होता है सी दर इस बड़ी कंपनी जब भी होगी ना तो आप उसके एमप्लोई से बात कर रहे हो उ लेकिन ओनर कहां तक आपको रिस्पोंस करेगा जहां तक उसके जेब में पैसा आ रहा है उसके बाद वो कभी भी फॉन लाइन पर बात करने नहीं के बाद अगर हमने डालियंग की बात की उसके बाद जो महिंगे वाली यूनिवसिटी आती जो बेजिंग में आया हुआ कैपिटल का अगर मैं बात करता हूँ 2014 का जो रिसल्ट था 23.08 था जो की 2018 में 10.71 परसंट है तो माइनस 12 पॉइंट संधिंग जो फिगर रह रही है उसकी तो माइनस 12 कि इतना नीचे गी रहा है रिजल्ट और कैपिटल की अगर हम बात करते हैं कैपिटल का टियान जिंग का मैंने आपको बोला माइनस 2.77 उसके बाद हम लोग आते हैं शैंडॉंग उनिवसिटी के उपर है शैंडॉंग का टोटल 78 से पूरा हंड्रेट नहीं है बागी जो उनिवसिटी मैंने बोली चार चाइना मेडिकल उनिवसिटी डाली हैं कैपिटल तैयांजिंग वह सब में 100 सीट से लेकिंग कैपिटल के शैंडॉंग के अंदर जो है सेवंटी एट सीट से 2014 तक वहां पर किसी ने एक्जाम नहीं दिया हुआ है तो जीरो परसंट रिजल्ट था पर खतम हो जाता अड्मिशन तो फुदा एंग के अंदर आज तक कोई भी किसी भी बच्चे ने एक्जाम दिया नहीं है तो उसकी 100 सीट से लेकिन वह काउंट करने की कोई जरूरती भी नहीं रहती है अपने लिए क्योंकि इंडियांग के लिए अपनी सीट है तो चाइना कि वह इनुवसिटी किसी को प्रिफर नहीं करूंगा उसका 2014 में जो रिजल्ट था वो था 23.67 और जो अभी 2018 का रिजल्ट है वो है 11.76 परसंटेज में टोटल 11.91 परसंटेज का गिराव है वहां पर और यह इनुवसिटी रिलाइबल नहीं है मेरे हिसाब से जिस तरह कि कि अभी का माहूल चल रहा है इंडिया पाकिस्तन और चाहिना सबकर उसके हिसाब से वह ट्राइंगल बोल सकते हैं वह ट्राइंगल जौन में बच्चे को बेजेंगे एक साल तो अच्छा निकल गया तो बच्चे का एज्यूकेशन पर बहुत बड़ा एफेक्ट होगा नोड मिल Пр plugged लग हो तो आप बहुत ज्यादा पड़े लिख लग रहे हैं मिर को आप ज्यादा शॉया नहीं हमिया हां सैयाने लग हो तो फिर मैं कुछ बोल नहीं सकता मत взять पैरेंट्स को रेंगर बच्चे की सैफटी की परवा है को तो उसे जल ओन में chnोड़ने देश यहाँ आ और जो अभी नीचे गिरा हुआ है उसका रिजल्ट वो है 13.95 मिनस 7.45 नीचे गिरा है रिजल्ट काफी अच्छा सीटी है बहुत ब्यूटिफूल सीटी है ठंड भी है वहां पे सब है कॉलेज भी अच्छा है लेकिन रिजल्ट डाउन है उसके बाद अगर मैं बात करूँगा जियांग्शू उनिवसिटी जो की बहुत फैमस है गुजरात के मार्केट में जियांग्शू का रिजल्ट का मैं अगर बात करता हूँ 21.40 परसंट था जो 2018 के अंदर आया हुआ है 13.95 मिनस 7.44 45 बहुत जाते बच्चे आ गुजरात से ज बाकी स्टेट का मेरे को पता नहीं है लेकिन रिजल्ट आउन है पैरेंट्स को यह चीज़ देखने की ज़रूरत है उसके बाद वैंजो वैंजो के अंदर हम लोग बात करेंगे करीबन 1500 सीट है लेकिन वहां पर दो कैंपस है एक और से स्कूल और दूसरा नॉर्मल आप कह जह पर जा रहे हो वह मेरे को पता नहीं है लेकिन अगर उसके रिजल्ट के में बात करता हूं 11.72 था उसका रिजल्ट बहुत ज्यादा फरक नहीं है उसमें 11.21 ऑना वह मेस्त एक 11 परसंट का उसने रेश्यो मेंडेंग किया हुए है ौ जीरो प्ऌरेंट्मएटी वन परस अगेन बहुत जल्दी फिल अप हो जाता है हेंडेट सीट से उसके अंदर उसका 25.64 परसंटेज था जो की हाट प्रोड़क्ट है चाहिना का और वो जो गीर के नीचे आ हुआ है 14.29 मिन्स माइनस 11 परसंट रिजल्ट नीचे डाउन गया है जिज्यार की बहुत जल्दी आए रिजल्ट डाउन है वहान की बात करते है 35.29 परसंट रिजल्ट था 100 सीट है उसकी और अभी जो रिजल्ट 2018 का हुआ है 9.77 परसंट 25.52 परसंट नीचे गीरा है रिजल्ट और ये जो भी डेटा में दे रहा हूँ आप क्रॉस से खुद से कर पाओगे मैं बोल रहा हूँ उसके उपर ट्रस्ट करने की ज़रूरत नहीं है मैं आपको जो रियालिटी है वो बताने को ट्राइक कर रहा हूँ समझना आपको सर्च आपको करना है कोई बोलता है उस पर ट्रस्ट में कीजिए खुज से सर्च कीजिए इसके बाद हम लोग हश्ट की बात करते हैं हम जो इनुवस्टी आप साइंस टेकनोलोजी हंड्रेट सीट से महां पर थर्टीन पॉइंट सेवंटीन रिजल्ट था टूजन फूर्टीं का टूजन एटीं के अंदर वो आया हुआ है नाइन पॉइंट सेवंट जीरों मिन्स करीबन चार परसंट के आसपास का वेरियेशन है उसका जियांग जो टॉटंग अगें इट्स फैमस इन नौथ इंडिया एस वाल इस साउथ इंडिया माइन 14.63 परसंट रिजल्ट था जो की 2018 में बना है 9.38 परसंट और वो हो जाता है माइनस 5.25 जो डिफरेंस है वो साउथन मेडिकल उनिवोसिटी जो की बहुत कम लोगों को पता होता है बहुत कम लोग बोलते है इसका नाम उसका अगर रिजल्ट की बात करूँ 2014 में था 24.64 और 2018 में जो रिजल्ट आया हुआ है 14.83 तो माइनस 9.81 का वेरियेशन है उसके अंदर जिदान उनिवोसिटी 100 सीट्स है कुछ अच्छा परफॉंग कर रही है उनिवोसिटी 19.23 परसंट रिजल्ट था जो की 25 परसंट जितना इंप्रूव हुआ है मिन 6 परसंट का वेरिशन है यह अच्छा रिजल्ट बोल सकते हम लोग उसके बाद गौंग्शी मेडिकल उनिवोसिटी अगें 16.77 परसंट था जो की चेंज होंके 12.74 परसंट बना हुआ है तो अगर वो आप देखेंगे तो माइनस 3.93 परसंट हुआ है मिस रिजल्ट डाउन गया है सिच्वान 100 सीट्स 10.46 रिजल्ट था जो बढ़के 15.69 परसंट हुआ है कुछ और वो जो रिजल्ट का वेरिशन है 5.13 इंप्रूब्मेंट है इसमें कुछ यूनिवोसिटी सिलेक कर रहे हो तो आप यह डेटा देखके सिलेक करो यह डेटा के बेस में सिलेक करो इस यूसफ कि मेन भी सब्सक्राइबर नहीं है ज्यादतर नहीं बहुत सकता है लेकिन जितनों के पास पहुच रहा है मेरा रिक्वेश्ट है कि यह विडियो को या तो फिर अपनी लेंग्वेज में ट्रांसलेट करके इसको ज्यादा से ज्यादा लोग तक पहुचाएं कि बच्चे का सिक्स परसंट रिजल्ट था 2014 का जो की अभी डाउन जाके गया है 10.80 परसंट मिन्स करीबन छे से साथ परसंट का वेरीशन आ रहा है माइनस में हर्बिन की मैं बात करूंगा तो हर्बिन मेडिकल उन्वर्सिटी का 100 सीट से 2014 में कोई बच्चा एक्जाम नहीं दे रहा था वहां पर 2018 का जो रिजल्ट रिलीज हुआ है 16.28 परसंट है मिन्स 16.28 परसंट का शुरू आत हुआ है उसका गलत नहीं बोल सकते अच्छा है वो उसके बाद वे हुआ कि मैं बात करता हूँ उसके अंदर 40 सीट से 12.50 परसंट र वेरियेशन है इक्वल बोल सकते है आप उसको मिस कुछ ज्यादा नहीं क्या कुछ कमी नहीं हुआ मैंटेंग किया उसने स्टेटस को बेवा मैं अगर मैं बात करूंगा तो ज्यादे तर नैपल स्टूडेंट ज्यादा जाते इंडियन लोग की का दादा बहुत काम होती है जिन्जाव मेडिकल उन्वसिटी 60 सीट है 14.29 रिजल्ट था उसका 2014 के अंदर और अभी जो रिजल्ट आयो है 2018 के अंदर 28.93 इट्स वेरी गुड रिजल्ट तो यह उन्वसिटी एक मिरको अच्छा दिग रहा है सीटे काम है लेकिन यह आपका लिए सिलेक्शन अच्छा हो सकता है लेकिन अभी फिलाल दिक्कत यह है कि चाइना में सीट अवेलेबल है की नहीं वह आपको पता करने की जरूरत प्रहें की पहले आप कैंसल करवा रहे हो कोई जगह पे तो यहां पर आपको मिलेगा की नहीं मिलेगा वो गैरेंटी नहीं बोल सकते हैं क्योंग डाओ क के अंदर जो रिजल्ट आया हुआ है वह है एट पॉइंट सेवन्टी फॉपर सेंट है मिज आप देखेंगे तो करीबन चौदा से पंदरा परसंट का माइनस गया है रिजल्ट क्योंग डाओ एक दरिया के नजदिक आया हुआ युनिवसिटी है ठंड का माहल थोड़ा कम रहता है वह सब एक चॉइस होता है पैरेंट्स का तो उसके बेस पर क्योंगडाओं में सीटे बढ़ती है लकिन क्योंगडाओं के अंदर कंडिशन देख रहे हो क्या है उसके बाद में अगर बात करूंगा हेपे मेडिकल उनिवसिटी सिक्टी सीट है 22.28 परसंट रिजल् रहता है निंचे या उसमें भी 60 सीट है 20.45 परसंट रिजल्ट था 2014 के अंदर 2018 के अंदर वो रिजल्ट डाउन होके गए 10.04 डैट मेंस करीबन-करीबन 10 परसंट के आसपास का जो वेरिएशन दिख रहा है माइनस में टोंजी मेडिकल उनिवसिटी एक वर्ल रंक उनिवसि 60 सीट है 8.53 रिजल्ट था और उसने अपने रैंक के हिसाब से परफॉंग इंप्रॉव करने को ट्राइग किया हुआ है 2018 का रिजल्ट है वो करीबन-करीबन 3.21 परसंट इंप्रॉव होके 11.54 तक पहुचा हुआ है इसके बाद सेजी इनिवसिटी की बात करूंगा 60 सीट है कोई भी बच्चे ने एक्जाम दिया नहीं था 2014 के अंदर 18 के अंदर रिजल्ट जो है काफी बहतर है 35.29 परसंट रिजल्ट है इट्स ए ए ग्रेड ऑप्शन फोर दे स्टुडेंट इप्टेंकिंग इन चाइना सी अप्शन सीलेक करने यह चीज दिख्या कितना बहतर इट्स राप्यूट इनुवसिटी फूमी बिकज हम लोग को देखना है चाइना का क्या माओल है क्या एट्मोस्फिर हो देखने की ज़रूरत नहीं है कितना बच्चा रिटन आके क्या परफॉम कर रहा है और दिस इस दर रिजल्ट उसके बाद मैं अगर बात करूंगा होट प्रोड़क्ट है गुजरात के अंदर भी चलता है महारस में भी चलता है यह इतना रिजल्ट डाउन जा रहा है करीबन 13 परसंट 11 परसंट का विरेशन है माइनस में यांग्जो की मैं बात करूंगा राजस्तान में बहुत फैमस है 60 सीट है 15.2014 के अंदर उसका था 13. 13.33 जो की बहुत ज्यादा फरक नहीं हुआ है 12.29 रिजल्ट है और उसका जो विरेशन करीबन एक परसंट दो परसंट के आसपास का है उसके बाद नांटों की बात करेंगे 60 सीट है अगें 21.94 परसंट रिजल्ट था और उसका जो विरेशन जो आया हुआ है 9.83 परसंट है तो विरेशन अगर देखेंगे माइनस 12 परसंट का विरेशन है उसके बाद अगर सुजो की बात करेंगे जो की महराश्च्ट में गुजरात में सब जगा पर फैमस है सुजो का रिजल्ट था 23.93 जो की डाउन होके 18.59 परसंट पे जा रहा है मिस 5 परसंट का माइनस गया 2014 में कोई बच्चे ने एक्जाम नहीं दिया था 2018 के अंदर 18.59 परसंट रिजल्ट है अच्छा बोल सकते है उसको शुरुआत में अच्छा रिजल्ट है उसका फूजियान अगें 00 था उसका 14 के अंदर कोई नहीं था बच्चा 18 के अंदर 1.41 परसंट अउनली रिजल्ट थ है इट से गुड़ ऑप्शन और नॉट अनुवी मेडिकल उन्वर्सटी अगें 60 सीट थी बच्चों के पास 60 में से 2014 में किसी ने एक्जाम नहीं दिया था 18 के अंदर जो उसका रिजल्ट बना था 7.53 लेकिन अनुई का एक दिक्कत है वहां पे जाने के बाद वहां पे एक एंटरंस लिया जाता है बच्चा कॉलिफाइड करना चाहिए नहीं करेगा तो उसको रिटन टू पैविलियन दे जाता है तो वो थोड़ा एक रिस फेक्टर रहता है वो ध्यान में रखके चलने की ज़रू होता है अनुई के बाद अगर हम लोग बात करेंग तो आएंगे सुचोव मेडिकल उनवरसिटी 60 सीट है वहां पे 2014 में कोई बच्चा एक्जाम नहीं दे रहा था एटिंग के अंदर 11.11 परसंट बच्चों ने एक्जाम दिया था मिस आल्मोस्ट 11 परसंट रिजल्ट बोल सकते है उसको थ्री जॉर्ज उनवरसिटी 20 सीट से सिर्फ 11.57 37 रिजल्ट था जो की थोड़ा सा इंप्रूब होके 11.67 तक गया हुआ है मिस थोड़ा इंप्रूमेंट बोल सकते लेकिन स्टेडी बोल सकते ज्यादा कुछ फरक नहीं उसमें जैंग्जाव उन्वरसिटी 60 सीट थी 36 परसंट रिजल्ट था जो की डाउन होके 11 क आसपाद आ गया है मिस 25 परसंट रिजल्ट डाउन गया था गोंजाव मेडिकल बहुत फैमस है प्रोड़क्ट गोंजाव सीटी की बज़े से 60 सीट है वहां पे 50 परसंट रिजल्ट था 2014 में इट्स फार बेटर रिजल्ट इंद चाहिना और अभी क्या कंडिशन है इट्स वास्ट कंडिशन इंद चाइना 15 परसंट 50 से सीधा 15 मिस ऑल्मोस्ट 35 परसंट रिजल्ट डाउन गया है सन्यट से इनकी मैं अगर बात करूंगा 60 सीट है वहां पे 60 सीट में से 2014 में रिजल्ट था 10.40 परसंट एटिंग के अंदर इंप्रूव होके वो रिजल्ट 15.23 तक प 20 सीट है वहां पर तो स्टूडेंट को वहां पर स्कॉप मिलने के चांस बहुत काम है 2014 में भी कोई बच्चा नहीं था या 2018 में भी कोई नहीं था 20 सीट भी अपने को रिमूव कर दी नहीं है उसके बाद आता बात करते हैं क्यूनमिंग मेडिकल उनिवसिटी की 6.61% और क्यूनमिंग में आपको मैं बात बता दूँ वहां पर इंटर्वी होता है बेजड़न दें इंटर्वी वहां पर एड्मिशन दिया जाता है उसके बावजित भी यह रिजल्ट है मैंस कुछ 10% से तो नहीं चाहिए मेरे लिए तो good option नहीं बोल सकते हैं उसके बाद North Sichuan Medical University आती है 40 seat थी वहां पर 15.38% रिजल्ट था जो की 2018 में बन गया है 6.67% रिजल्ट मींस almost 8.71% का रिजल्ट डाउन है वहां पर जो की South में और वहां पर ज्यादा famous है North Sichuan बच्चे जारते हैं लेकिन result इतना डाउन है मैं सही नहीं बताऊंगा कभी भी इसको Southwest Medical University 2014 में भी कोई बच्चा नहीं था 18 में भी कोई नहीं है तो उसके बारे में हम लोग कोई review नहीं डाल सकते हैं जीमेन उनिवोसिटी अगें 60 सीट है वहां पर 12.87 परसंट रिजल्ट था जो की करीबन 2018 में 22 तक गया हुआ है घ्र जो टैन परसंट वरिशन इट्स गुडॉब उसको गलत नहीं बोल सकते अच्छा यह है तो मेरे हिसाप से अगर मैं इए ग्रेट देना चाहूंगा तो जो 20 के उपर की उनिवह ग्रेड़ दूंगा मैं जो 10 परसंट के उपर की उसको वी ग्रेड दूंगा और ग्री द 10% से ज्यादा उसको डिग्रेड दूंगा हम लोग अलग अलग कंट्री के बारे में अलग अलग वीडियो डालेंगे यह जो पोस्टमर्ट हमें यह सिर्फ चाइना के लिए नहीं कर रहे हम लोग हम भी जो युनिवर्सिटी प्रमोट कर रहे हैं उसका भी होगा बर्बाद हो रहा है उसको ध्यान में मत रखेगा कभी भी डिसीजन सही लीजिएगा कि पूरा फ्यूचर बर्बाद ना हो जाए लोग आपको चीज दिखाएंगे आपको लोग बोलेंगे भी की जरूरत इसलिए है कि इंडिया में प्रेक्टीस करनी है कि आपकी आंखों पर चस्मा लगा जाएगा कि आप USME, USME का स्पैक्स लगा दिया जाएगा UKPLAB लगा दिया जाएगा जर्मनी का लगा दिया जाएगा लेकिन पहले अपनी कंट्री के एक्जाम के बारे में तो सोची आप वो क्रेक करपाएंगे कि नहीं करपाएंगे और चाइना में क्यों ऐसा हो रहा है क्यों रिजल्ट डाउन गया मैंने बोला तक मैं रिजन बताऊंगा चाइना में दिक्कत क्या है कि वहाँ पर लैंग्वेज होती है लेकिन वह लांग्टर्म सिमित नहीं रहेगा इन फ्यूचर गवर्मेंट को पता चल जाएगा तो वहाँ पर भी श्ट्रिक्नेस आने की चांसे लेकिन लेकिन वह लांग्टर्म सिमित नहीं रहेगा इन फ्यूचर गवर्मेंट को पता चल जाएगा तो वहाँ पर भी श्ट्रिक्नेस आने की चांसिस है तो वहाँ पर हम लोग गैरेंटी नहीं दिसकते हैं बच्चे एचस के क्रेक कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा अगर मैं ऐसे पैरेंट्स आपको बोलता हूं कि आपको हि नहीं सिखेंगे वो जो लेंग्वेजे में बोल रहा हूं वो तो अल्फाबिटिक लेंग्वेज है चाइनीज इस सिम्मोलिक लेंग्वेज है तो इस वेरी डिफिकल पार्ट एक लाइन भी बीच में से रिमूव कर देंगे तो पूरा माहूल चेंज हो जाएगा उसका दूसरी बात है अगर मैं करता हूँ चाइना के अंदर से इस सीटी बहुत अच्छी है वहाँ पे टेकनोलोजी में अपने से आगे है लेकिन यूनुवर सिटी भी बहुत बढ़िया है मैं मान रहा हूं लेकिन ये लेंग्वेज वाला बर्डन महां पर परिशन कर डालता है उसकी वाज़ से रिजल्ट पे एफेक्ट हो रहा है उनका और गवर्मेंट को कोई पढ़ी नहीं चाइनिस गवर्मेंट को आपके MCI की रिजल्ट की हिसाब से उनको उनका इंकम कितना आ रहा है उससे बढ़ी होई है MCI को देने देखने के उनको क्या ज़रूरत है उनके टीचर इंडियन टीचर थोड़े पॉइंट किये वहां पर जो भी टीचर है वहां के चाइनिस टीचर याथ फिर दूसरी कंट्री के कुछ होगे बांगलादेश पाकिस्तां की और वहां के नेपल के सो जो भी है डिसस आपको जो भी लेना है सी हमने आपको यह जानकारी जो दिये वो टूथ के इसाब से दिये उसके बावजूद भी अगर आप ड्राइड नहीं बदल रहे हो और उस पे ही आप लगे जा रहे हो मिस या तो आप बहुत ज्यादा एजूकेटेड हो हमारे गा आपका डिसेजन है आपके बच्चे का लाइफ है आपका है लाइफ हमारा प्रेशर का कोई जरूरत नहीं है हमने हमारा फरस एडवाइज देना हम आपको एक इंफोमेशन दे रहे है उसको मानना ना मनना वह आपकी मरजी की बात है मार्केट में लोगों को काम है बिस्देस करना आपको मिसगाइड करने को भी ट्राइ किया जाएगा मिसगाइड होना नहीं होना वो आपको देखना है पैरेंट्स जो यह वीडियो देख रहा है मेरा रिक्वेश्ट है हो सकता है उतने जहाद से शेयर करें सब्सक्राइब करें अलग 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 टॉपिक की बारे में डिस्कस होता रहेगा हम ट्राइब करेंगे जितना होता है उतना पॉजिटिव इंफोमेशन देने के सब्सक्राइब करेंगे इट्स रियालिटी एंड अंदर ट्रूथ सो थैंक्स पो टूड़े बेस्ट अफ लक टेकर कुछ भी चाहिए इंफोमेशन नीचे नंबर दिया गया है वेबसाइट दी गई है इमेल आडी भी दिया गया है